खबरान दी शुरुआत अहम खबरतों बीते दिनी सिकंदर सिंग मलूक का दे बीजे पी देविच शामिल होनो लेके सोशल मीडिया ते लगातार चाल रही हैं खबरानों चूटा करार दिन्दे होई सिकंदर सिंग मलूका दे पुतर गुर्पित सिंग मलूका ने मुड तो खारिच कर दिता है मलूका दा कहना है कि यो कदे भी बीजे पी देविच शामिल नहीं होनगे हलाकि सूत्रंदा कैनाए की बीते देनी मलूका अपने पुत्तर नो रमपुरा विदान सबा हल के तो चोन लड़ो नो लेके ते खुद मौड हल के तो चोन लड़नू लेके अकाली दल देनाल नराज जरूर चल रहे सन पर उना ने बीजेपी देवे जाननों लेके मुड़ तों खारिच कर दिता है यानि की हुन मलुका बीजेपी दे नहीं होनगे तेरामपुरा विदान सबा सीट तो ही चोन लड़ेंगे आज जो मुलुका साथ बीजेपी चामल होन दिया ख़वरां सोशल मीडिया ते बीजेपी ने फ्लैश कीती हैं और मैं समझते हैं कि बिल्कुल चूटियां गल्थ ते वेबने आदा है वोदे बीजेपी शामल होन दिया कोई भी गल्ली सो उनों मुटों रद कर दिया ते नाड़ी मैं इस न्यूजेपी ने नाड़ गल्भी कीती कि जदो इस तरह दी को ग दा इनपर्मेशन दे देती थी तो आसी नुन टेलीड गरता है ज़स्के मैं दसना चाहुना के प्षरो थे सल्की देविच्च मेहम चल रही है जित थे वो शांदार जित प्राप्त करनगे रामप्रापुलाल के तों उत थे मांजो सभीर सिंग बादल प्रदार्ण श्रोमनी कालीदल दी अगवाई देहे श्रोमनी कालीदल बसपा दी एस सूबे देविच्च बोगिंटी मजावर्टी देविच्च सरकार बनेगी ते हर तरह जोकां दे मसले टेड़े हो हल होंगे डिवेल्मेंट होईगी अमर्शांती बनेगी आप सी पाई चरक सांज जाज़े हो गयम रहे की सो आउ सारे रखे श्रोमनी कालीदल बीएस पी दड़ट के साथ देगे ते आउन आ काली आगू बिकरम जीत सिंग मजीठिया खिलाफ एफ आयार दर्च करन नू आमादमी पार्टी यानि की आपने सर्ता तारी कांगरस सरकार दाच चुनावी स्टंट करा देता है मंगलवार नू पार्टी मुख दफ्तर दे विच पत्तर कारा नू संबोधन कर दें आप दे दिली तो विदाया खते पंजाब मामलयां दे से इंचार्ज रागफ चड़ा ने दोश लगाया 88 दिसंबर नू ही दास्ते तासी के मुख मंतरी चन्नी अते सुग्बीर बादल विचकार एक फर्म हाउस दे डीन हो चुकी सी चन्नी सरकार चनावी फाइदे ले बेहत कमजो सरकार नहीं रहेगी उनकी सारी सरकारी शक्तियां खत्म हो जाएंगी फिर पंजाब में एलेक्शन होगा और एक नहीं सरकार आईगी यह सब जानते हैं कि अब चन्नी सरकार एक हफ़ते की बच्ची है पांच साल कॉंगरेस की सरकार ने नशे के खिलाफ कोई कारवाई नहीं करी पांच साल कॉंगरेस सरकार ने नशे के वेपार को पंजाब में नहीं रोका पांच साल कॉंगरेस की सरकार ने नशे के सौधागरों को नहीं पकड़ा पांच साल कॉंगरेस की सरकार ने नशे के वेपार की कोई investigation नहीं करी लेकिन चुनाव से पाँच दिन पहले चोण जापता model code of conduct लगने से पाँच दिन पहले ये FIR करकर election stunt करना चाहती है चन्नी सरकार और Congress Party मैं साफ तोर पे पंजाब की अवाम को ये कहना चाहता हूं कि Congress के इस जूट फरेब और धोके में मत फसिएगा Congress रल मिलकर शिरोमन या काली दल के साथ पूरी political patronage के साथ पूरे पंजाब में नशे का वेपार करती है इनकी 75 पच्ची की partnership चलती है और बिना political patronage के बिना सरकार के हाथ के आशिरवाद के नशे का इतना बड़ा वेपार नहीं चलता आज पंजाब में हर गली महले नुकड पे नशा बिखता है ये इसलिए बिखता है क्यूंकि Congress Party की सरकार ड्रग माफिया के साथ रल के मिल के पंजाब के लोगों की नसों में नशा उतारती है 75 पच्ची की पार्टनर्शिप चलती है 75 परसेंट सरकार का 25 परसेंट माफिया का और ये सारा पैसा नेताओं की जेब में जाता है अगर Congress Party असल में नशे के सौदागरों के खिलाफ ड्रग लॉट्स के खिलाफ कोई बड़ा एक्शन लेना चाहती तो क्या पांच साल कम समय होता है क्या 16 मार्च 2017 से लेकर आज तक एक्शन नहीं लेना चाहिए था सिर्फ चुनाव से एक हफ़ता पहले चोण जापता लगने से एक हफ़ता पहले सरकार समाप्त होने से खताम होने से एक हफ़ता पहले एक बहुत ही कमजोर FIR करके दिखावा करना चाहती है चन्नी सरकार हम इस दिखावे में नहीं फसेंगे चन्नी सरकार के स्टंट मैं चरण जीत सिंग चन्नी के इलेक्शन स्टंट में हम नहीं पढ़ेंगे ये चन्नी सरकार का एक election stunt है stunt man का एक stunt है और हमने आपको 8 December 2021 को बता दिया था कि चन्नी सरकार एक ऐसे ही जूट मूट का कमजोर केस बना कर बिकरम सिंग मजीठिया को पकड़ के जेल में डालेगी और अगले ही दिन इतना कमजोर केस होगा कि अगले ही दिन उन्हें कोट से बेल मिल जाएगी ये एक fixed match है शिरोमनी अकाली दल और कॉंगरेस पार्टी के बीच में और इस match fixing के तहट ये सारे काम किये जा रहे है और मैं एक चीज़ और आपको बता दूँ कि अगर पंजाब में कॉंगरेस पार्टी नशा खतम करना चाती जो उन्होंने वादा किया था श्री गुटका साब की सौंख हांके क्याटन साब ने कहा था कॉंगरेस पार्टी के सभी आगू उन्हें कहा था कि हमारी सरकार बनने के चार हफ़तों के अंदर हम पूरे पंजाब से नशा खतम कर देंगे चार हफ़ते छोड़िये चार साल में कॉंगरेस पार्टी वो नशा नहीं खतम कर पाई इन फैक्ट वो नशे का व्यपार कॉंगरेस की सरकार में बढ़ा है और जितना नशा अकालियों के समय बिखता था उससे जदा नशा आज कॉंग्रेस पार्टी की सरकार में बिक रहा है मैं कॉंग्रेस पार्टी के स्टंट मैन चरंजीत सिंग चन्नी साब को कहना चाहता हूँ ये इलेक्शन स्टंट बंद करिये स्टंट मैन साब हमें असल एक्षन चाहिए दिखावा नहीं चाहिए कमजोर F.I.R. नहीं चाहिए हमें नशे के खिलाफ एक्षन चाहिए पूरे पंजाब में जगा जगा नशा बिकता है और इसलिए बिकता है क्योंकि चन्नी सरकार कॉंग्रेस सरकार रल मिलके नशा बिकवाती है पूरे पंजाब में और मैं आपको एक और एक्जामपल देना चाहता हूँ अगर आप वो इस F.I.R. जो बिकरम सिंग मजीठिया के खिलाफ दर्च करी है उसे उठा कर पढ़ें तो उसके अंदर ओफेंस पीरियड यानि की गुनहा जो कथा तत्रित गुनहा है अलेजड ओफेंस है वो 2004 से 2014 के बीच में किया गया यह F.I.R. कहती है अगर 2004 से 2014 के बीच कोई गुना किया गया तो 2007 से 2012 भी कॉंग्रेस की सरकार थी वो गुना को रोक सकती थी गुनेगारों को सलाकों की पीछे डाल सकती थी 2017 से 2022 तक भी कॉंग्रेस की सरकार है 2017 में एक्शन ले सकती थी 2018 में एक्शन ले सकती थी 2019 में एक्शन ले सकती थी 2020 में एक्शन ले सकती थी अब चुनाव इलेक्शन आने वाला है चोंड जापता लगने वाली है Model Code of Conduct लगने से 5 दिन 7 दिन पहले एक्शन लेकर एक जूट मूट की कमजोर F.I.R. दर्च करके आप लोगों को ये दिखावा दिखाकर ठग नहीं सकते लोगों को बेवकूफ नहीं बना सकते ये हम चन्नी सरकार को सीधे तोर पे कहना चाते हैं और आखिर में मैं ये कहना चाता हूँ कि ये सरकार और चन्नी साहब जो दो बार अपना E.G. बदल चुके हैं तीन बार अपना D.G.P. बदल चुके हैं काई बार Bureau of Investigation के सुप्रीमों को बदल चुके हैं मैं पूछना चाता हूँ चन्नी साहब से क्या आप सरकार चला रहे हैं कि सरकस चला रहे हैं यह ऐसे सरकार चलती हैं कि ऐसे सरकस चलता है केवल सिर्फ इलेक्शन्स के मद्दे नजर और सिर्फ इलेक्शन्स के मद्दे नजर एक स्टंट करने की कोशिश कॉंग्रेस पार्टी की सरकार ने करी है हम स्टंट में चन्नी साब को कहना चाते हैं असल एक्षन करके दिखाईए पंजाब में नशे के वैपार को रोक के दिखाईए पंजाब में नशे के वैपार को कम से कम कम करके दिखाईए घटा के दिखाईए लेकिन एक्षन लीजिए पंजाब की जनता इस बार आपके ये सारे स्टन्ट आपके सारे धोके आपके सारे दिखावे जान चुकी है उसकी असलियत जान चुकी है और इस बार पंजाब की अवाम आपकी इस मैच फिक्सिंग में इस फिक्स्ट मैच में फसने वाली नहीं है चन्नी सरकार मैं आपसे य काफी लमी उडीक तो बाद Central Board of Secondary Education दे वलों सी टेट अते पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड दे वलों पी टेट दी प्रिख्या दा एलान कीता गया है इस देनाल जिथे अध्यापक बणन दे चावाना दे वज़ खुशी दी लैर सी उथे इस प्रिख्या देन वाले कुछ विद्यार थी दोवाब बोर्डा दे आपसी टाल में विच काट कारन परेशानी दे वज़ कि रगए ने विद्यार थी अंधी प्रेशानी यहे कि जिथ ओते सी टेट दी परिख्या चोवीट दिसंबर नो रखाला है, ओती पीट अड़िवी परिख्या चोवीट दिसंबर नो ही राख देती गई है। अगू सिकपाल सिंग खेरा नू हाई कूट तो वड़ा चटका लगा है हाई कूट वलों खेरा दी जमानत अर्जी ते होन वाली सुनवाई टाल देती गई है उन्हों ना दी जमानत अर्जी ते अगली सुनवाई 18 जनवरी नू होईगी ए जानकारी उना दे पुत्तर महताब सिंग खेरा ने फेस्बुक राही पोस्ट पाकिस्सांची कीती है मैताब खेरा ने किया कि मैनू बहुत उमीद सी कि मेरे पिता दी आज जमानत हो जाएगी क्योंकि यह सौफीस दी बेगुना ने पर हाई कोड ने जमानत दी अगली सुनवाई 18 जनवरी ते पादेती है उन ने कहा कि ओ हर तरांदी चनौती दा सामना करन दे लई तियार ने जिकरी हो गय कि सुकबाल सिंग खेरा नू 11 नमबर नू E.D. ने मनी लॉंडरिंग दे दोशां दे विच गिरफतार किता सी एसमगरों उनना वलों मोहाली अदालत दे विच जमानत दी पेटीशन दायर कीत गई सी पर उनना नू जमानत नहीं मिली सी इस तो बाद उनने 13 दिसंबर नू हाई कोट दा दरवाजा खटकटाया सी हाई कोट ने जमानत पटीशन दे आज सुनवाई कानी सी पर ओवी टाल दी गई है दोहजार पाइदियां चोना ली खाड़ा पक्या होया है गिदड़ बाहा दे विच कांगर्स दी चोन रैली होन जा रही है सीम चनी ते सिद्धू रैली नू संबोधन करंगे यानि की हुन चोना दा महौल है ते कोई भी पार्टी इस नू हलक के दे विच नहीं लगना चाओंदी जिते चोना लो लेके मीटिनगअद दा दौड जा रही है उते दूजे पासे जयकर गाल कीती जावे ता रैलियां भी चाल रही है गिदड़ बाहा दे विच भी रैली होईगी गिदड़ बाहा राजा वडिंग होरा दा हलका है ते सुबाविके की राजा वडिंग भी पिरू करतियां गईयां ने लोग कांदे विच विश्वाश बनाओं दी कोशिश कीती जा रही है। सो जिस दे चाल दे अज गिदर बाहा दे विच कांगर्स दी चोन रैली होईगी। सीम ते नवजोद सिंग सिदू रैली नू संबोधन करनगे। सो वेखना होईगा की कुछ जिकर होईगा आज दी रैली दे विच भीते दिनी जो बिकरम जीत सिंग में जीठिया ते परचा होया उसनू लेके वी जिकर होईगा यां फिर नई इस अब रैली दे विच छी पता चलेगा फिरहाल गिदर वाहा दे विचा जोन रैली होन जारी है। सीम चैनी ते नवजोद सिंग सिदू रैली नू संबोधन करनगे। प्र पॉड़ नू था जोन रैली इस अबनाग ग्जोद सिंगा जी जब्दाइ प्रचाटान का चृज चाले कि वी वी जिए प्रवी स्टूर अजोर ब्लू रैली जिए डिए मूट इस केनली ठीजज ज़ वीजाए प्रचान जून वीजा इस प्रवाट सिंग में स्वी निए निए प्लस वंग प्लस वंग उन्स आट्स एंग जून सिन्यर सिकनरी प्लिक चूल कर्याग्वाला इस अधिशिक बधिनगा चाना नियन 940 107 and 9988 4728 57 स्क्रynn講 kayak अर्टाइब अन्हां healthcare घरियम अंछाँर अंछलिग्त निरिम्ट जिस्कूरेरािson कैनल याथ शें çॉम झाल फिल्द जाष्ट है खन्सेन के ठाविंध अल्शी सिर्ट फिल्ट एल्हां प्रियंत इंधिर्ट theКन अंट इंटिस्ट हैंग्ट रुम लादेट अंज इस रोज़ एफ ए बंद ए वार गो मेड़ल आजी अपस्न के ए अल्वर है प्यृत लैंपट नी तकटन और sounds कोहाँ कोविश कि एंग फोल्ड झाल झाल